नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत बहुत खुश होंगे। Welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं 40 ऐसे टिप्स लेकर आई हूँ जो आपके जीवन में बहुत ज़रूरी है, बहुत काम आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले है जोड़ों के दर्द को लेकर। तो जोड़ों का दर्द है तो अदरक का रस लगाए, इससे जोड़ों के दर्द में बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा। नंबर दो है, बालों को गर्म पानी से धोने से बालों की जड़ें कमजोर हो जाती है, इसीलिए कभी भी बालों को गर्म पानी से नहीं धोना चाहिए। नंबर तीन है, हमको कोल्ड ड्रिंक, कॉफ़ी और चाय का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए, यह हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसानदायक होते हैं। नंबर चार है, भैंस का कच्चा दूध पीने से कमर दर्द की परेशानी कभी नहीं होती है। नंबर पाँच है, सेब खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, ऐसा करने से गले का कैंसर हो सकता है। नंबर छः है, आंवले का मुरब्बा खाने से कभी भी शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होगी। नंबर सात, जब भी आप बाहर से आए तो कभी भी आते ही अपने पैर नहीं धोने चाहिए। नंबर आठ है, जो लोग मिट्टी के बर्तनों में खाना खाते हैं या पानी पीते हैं उनको कभी भी कोई बीमारी नहीं हो सकती, क्योंकि मिट्टी के बर्तनों से हमको जरूरी मिनरल्स मिलते हैं। नंबर नौ, चाय के साथ हल्दी कभी भी नहीं खानी चाहिए, इससे इंसान की मौत भी हो सकती है, इसीलिए कभी भी चाय के साथ ऐसी कोई वस्तु न खाए जो नुकसानदायक हो। नंबर दस है, यदि आपको पीले रंग का पेशाब आता है तो आप अंदरूनी तौर पर स्वस्थ नहीं है या फिर आप पानी कम पी रहे हैं। नंबर ग्यारह, रात को दूध में आधा चम्मच हल्दी का प्रयोग करने से इंसान जवान बना रहता है और यह कई बीमारियों से भी बचाता है और चेहरे का ग्लो भी बढ़ाता है। नंबर बारह, अगर गला खराब है और आवाज़ नहीं निकल रही है तो कच्चा अमरूद रोज जलाकर खाने से गला ठीक हो जाता है। नंबर तेरह, यदि टेंशन से आपका मन भारी हो रहा है तो चॉकलेट या मीठी चीज खा ले, मन अच्छा हो जाएगा। नंबर चौदह, ज़्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है और कई बीमारियां भी हो जाती है। नंबर पंद्रह, केले के छिलके को कभी भी फेंकना नहीं चाहिए, इसको अपने चेहरे पर मलें, इससे चेहरा निखर जाएगा। नंबर सोलह, तकिए के कवर को हफ्ते में दो बार अवश्य धोएं, इससे झुर्रियां हो सकती है और सर का दर्द भी बढ़ सकता है। नंबर सत्रह, किसी भी जूस को ज़्यादा देर तक नहीं रखना चाहिए, ये कड़वा हो जाता है और ये हमारे शरीर के लिए भी नुकसानदायक होता है। नंबर अट्ठारह, गाजर, आंवला और चुकंदर, इनका जूस पीने से आंखों की रोशनी तेज होती है और स्किन भी ग्लो करती है। नंबर उन्नीस, यदि जूते पहनने की वजह से पाँव में धब्बे हो गए हैं तो इसके लिए चार चम्मच ग्लिसरीन एक बड़ा चम्मच नींबू का रस मिलाकर एक बोतल में भर ले और हर रोज इसे पाँव के धब्बों पर मालिश करे और 10 मिनट बाद धो ले। कुछ दिनों बाद धब्बे साफ हो जाएँगे। नंबर 20, जो महिलाएँ रात को सोते वक्त बादाम के तेल की चेहरे पर मालिश करती है, उनका चेहरा हमेशा चमकदार बना रहता है और झुर्रियां भी नहीं आती है। नंबर 21, यदि रात में मेथी भिगो दे और सुबह उसका पेस्ट बनाकर दूध के साथ अपने चेहरे पर लगाएँ तो चेहरा टाइट हो जाता है और स्किन ग्लो करने लग जाएगी। नंबर 22, पैरों के तलवे में विक्स लगाकर सोने से छाती का कफ दूर होता है और ठंड जुकाम भी गायब हो जाती है। नंबर 23, अगर हड्डियां कमजोर हो गई है तो अपने खाने में करौंदे का उपयोग करें। करौंदे में कैल्शियम की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसीलिए ये हड्डियों को मजबूत बनाता है। नंबर 24, रोटियों पर घी लगाकर खाने से वजन तेजी से बढ़ता है और शरीर में ताकत बनी रहती है। नंबर 25, यदि बुखार नहीं उतर रहा है तो एक गिलास पानी में एक टुकड़ा गिलोय का लेके उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तब उसको ठंडा करें और हल्का गुनगुना चाय की तरह थोड़ा थोड़ा करके पी ले, इससे आपका बुखार ठीक हो जाएगा। नंबर 26, यदि आपके चेहरे पर दाने निकल रहे हैं तो नीम के पत्तों को पीसकर उसका रस दानों पर लगाए, दाने जल्दी ठीक हो जाएँगे। नंबर 27, सुबह दही खाने से दिमाग को ठंडक मिलती है और हाजमा भी ठीक रहता है। नंबर 28, पुदीने के साथ मिश्री पीने से औरतों में पीरियड संबंधित परेशानी नहीं होती। नंबर 29, दूध के साथ कभी भी खट्टी चीजें नहीं खानी चाहिए, ये बहुत ही नुकसानदायक होती है। नंबर 30, जब भी बादाम भिगोए तब हमेशा बादाम को छिलका उतार कर ही खाने चाहिए, बिना छिलका उतारे बादाम नुकसान देता है। नंबर 31, नाशपाती हमारी रूखी त्वचा को ठीक करने में मदद करती है, इसीलिए हमको नाशपाती जरूर खानी चाहिए। नंबर 32, रोजाना दही या छाछ का सेवन करते हैं तो आपको यूरिन इन्फेक्शन नहीं होता है। नंबर 33, जलेबी को गर्म दूध के साथ खाने से कमर दर्द और जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है और खासकर जलेबी ठंडे में गर्म दूध के साथ खाया जाए तो और भी फ़ायदा मिलता है। नंबर चौंतीस, जो औरतें गीले बालों में कंघी करती है, उनके बाल कमज़ोर होकर झड़ने लगते हैं, इसीलिए कभी भी गीले बालों में कंघी नहीं करनी चाहिए। नंबर पैंतीस, यदि आपकी हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है तो समझ जाना कि आप में कैल्शियम की कमी है। इसके लिए आप पर्याप्त मात्रा में दूध, दही, पनीर, सोयाबीन आदि का सेवन करें। नंबर छत्तीस, चावल का उबला हुआ पानी ठंडा करके यदि बालों में लगाते हैं तो बाल सफ़ेद नहीं होंगे और झड़ेंगे नहीं। नंबर सैंतीस, यदि आपके पेशाब में जलन है या किडनी स्टोन है तो आप हर रोज नारियल पानी पिए, इससे बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। नंबर अड़तीस, खाना खाने के बाद यदि पेट में भारीपन सा लगे तो पानी में नींबू निचोड़कर उसमें सेंधा नमक डालकर पिए, इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। नंबर उनतालीस, ज़्यादा नमक खाने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है, इसीलिए ध्यान रखें कि कभी भी सब्जी के ऊपर नमक न डालें। नंबर चालीस, यदि आपको खांसी है तो वह भुने हुए चने खाएं, उससे आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो सामान्य जानकारी पर आधारित है। यदि आपको कोई बीमारी है तो आप अपनी डॉक्टर की सलाह लेकर ही ये नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर न्यू आते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स, जय माता दी।